हेलो स्टुरेंट्स वेलकम तो स्टुरीजेस्ट दे वल्ड अफ एडुकेशनल सलुशन्स स्टुरीजेस्ट एक ऐसा यूनिक प्लैटफर्म है जहां पर आपको हर एक टाइप का अफुर्टेशनल सलुशन्स प्रॉवाइट के जाता है इस बत् monstrous वुल्ड एलें सम च्रायद के मावागा there क इस नेर्ट स्टुरी ओ हांट टितंड सब्सपुर्ट्ट झालिया शुरु करते हैं अज सब्स्दूंस और विदी तons सीमक्तम तो में एक लिजु Monte YouTube channel that is Strategist Academy, you can like us on Facebook by writing Strategist Academy, you can join our Telegram channel that is Strategist School from 7 to 10 and you can see the link is provided over here and this is how our Telegram channel looks like. यह Telegram channel join करने का आपका कुछ यह फाइदा रहेगा कि हम लोग का जो live classes है वो आपे आपको प्रोवाइट किया जाएगा, मनलब बॉंदल का प्रोवाइट किया यहां से आपका live classes, recorded classes, study material, अपका कोई भी अच्हारीड फ्री काणे किविए है, आपका यहां से आपका आप यहां से आप access कर पाएंगे और download करने के बाद आपका जो app है ऐसे दिखेगा तो make sure you download it as soon as possible this is how our youtube channel looks like strategist academy make sure you subscribe it and press this bell icon so that you get notified if any new content are uploaded on the channel and this is how our facebook page looks like make sure you like share and subscribe this youtube channel and also facebook page और आपका दोस्तों के साथ share कर दिजिये आपकी उनलोग को भी फाइदा होता रहे चलिए आज से class शुरू करते हैं जो है height and distance के उपर height and distance शुरू करने से पहले एक बर मैं बता देना चाहता हूँ जो important कुछ concepts है जो आपको चाहिए है आपको जरूरत होगा जानना एकदम 100% आपको concept clear होने के लिए वो थोड़ा हम लोग बिसकस कर लेंगे उसके बाद हम लोग applications देखेंगे first of all is line of sight अभी देखिए मैं आपको देख पा रहा हूं मैं आपके तरफ देख रहा हूं यह जो आपका contact है आपका सीधा सीधी यह आ रहा है तो this is called as line of sight this side जो मैं आपके तरफ मैं जो लेके आ रहा हूं यह जो side है आपके तरफ आ रहा है this if I draw a line from my eyes towards this camera जिसके साथ हिसाब से यह हो रहा है तो इस this camera and my eye है इसके अंदर जो straight line अगर मैं draw करता हूं इसे कहा जाता है line of sight लंबा है ड्रॉ कर सकते है लंबा line line है तो line है और side मतलब vision तो line of sight ठीक है तो a line of sight is the line drawn from the eye of an observer to the point of object viewed by the observer मान लेजीए यहां पर कोई खड़ा है miss क्या नाम मुलें कि कोई एक नाम मुले miss Radhika ठीक है Radhika नाम ले देते है Radhika नाम से कोई एक यहां पर खड़ी है जो तो hyphel tower के ऊपर यह Paris में है Paris नहीं Paris है यह R.I.S है यह ना Paris लिख रहा था ठीक है यह Paris में है तो यह Paris में इनके तरफ देख रहा है कोई यह एनके तरफ यह देख रहे है अच्छा देख रहे हैं यह बंदा भी कभी देखका तो वह भी लाइन ऑससाइड होगा यह लोग यह लोग है जो भेलाइन आई कॉंटेक का जो लाइन है यह अगर आएं क्वरा करते हैं इसे का आजाए लाइन टरफ वाश्राफ लाइन अ of sight ठीक है आखों के तरफ से आखों के तरफ से कोई भी object के तरफ में अगर कोई चीज को देखा जा रहा है तो उसका सीधी अगर सीधी सीधी एक line में draw कर देता है उस object के साथ और आख के साथ तो इसे कहा जाता है अगर इसका यहां से एक horizontal में draw करता हूं एकदम बेस के तरफ एक triangle form हो रहा है एक right-angle triangle form हो रहा है यह right-angle triangle form ओर यह जो अन्गल यहां पर बन रहा है यह theta जबीर यह इसे कहा जाता है angle of elevation जब्यक्तिया का कहा जाता है angle of elevation जब्यक्तिया ऑनगल of elevation of an object view is the angle formed by the line of side with the horizontal horizontal मतलब दलभ यह जो यह स्ट्रेट लाइन है मगर मैं यहां पेक एक इमाजिनेरी थाब कुछ तो इमाजिनेरी है आप तो अगर माली जी कोई है आइफल टावर के ऊपर देख रहा है आप खीचों के निले एक तो लाइन तो नहीं ड्रॉप करोगे ना आप वर्चुल कुछ हो रहा है हम लोगों स समझना है तो एक हर्चुल लाइन में ले रहा हूं horizontal टू इस आइफल टावर का जो अगर मैं horizontal लाइन ले रहा हूं इसे बोल ला जाते है horizontal इसके साथ लाइन ओफ साइड जो एंगल बना रही है होपर अच्राप के तरफ इसे कहा जाता है एंगल ओफ एलीवेशन ठीक है वें दाइव इस एबाफ अवरीजंटल लेवल इसकेस वी राइज और हेट तो लुक अपजेक्ट उपर उठा के मैं देख रहा हूं तो होरीजंटल के साथ जो एंगल बनेगा उससे का जाएगा एंगल ओफ एलीवेशन यह है एंगल ओफ एल एक ड्रॉब करते हो तो होरीजंटल है जो मैं लाइन ओसाइड ड्रॉब कर रहा हूं यह एक हाइपोटेनस या एक लांबा स्लैंटेड हाइट में है यह जो बीच वाला एंगल हो रहा है इसे कहा जाता है एंगल ओफ इलिवेशन चलिए आगे बढ़ते हैं आपकुछ लाइन तो यह मान लेते हैं लास्ट वाला पिक्चर में यह भी आर्थ है यह भी आर्थ है ठीक है आर्थ के उपार यह ऐसे आर्थ के साथ अगर हम लोग एक लाइन पैरलल ड्रॉब कर रहे हैं दुनों मान लेते हैं यह आर्थ है यह आपर कोई बंदा खड़ा है यह टाव लिए दौनों प्लैल एकर प्लैन लाइन ड्रम करते हैं और यहां पर एक प्लेन बनेगा न, 3D में, इस प्लेन को हम लोग कहेंगे, horizontal plane, ठीक है, यह यहाँ पर कहा गया, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, यह clear है, if the observer moves towards the perpendicular line, tower or building, the angle of elevation increases, if the observer move away from the perpendicular line, tower or building, the angle of elevation decreases, सीठी सी भात है, यहां से कोई बंदा देख रहा था, आब यहाँ चला गया, ठीक है, यह वाला में होगा, एसे टोड़ा दूर होगा न, इसका है, ऐसा था, ऐसा था, अब ऐसा था, तिहें है ऐसा था, अब ऐसा हो गगा, गड़ गया ना, ये तो इतना पट तो खड़ गया ना, ऐसे जब रहएगा, तब आपका ज़ादा रहेगा, अब जब ऐसा घड़ गया, तो ये वाले भी घड़ जाएगा, तो क्या होगा, ये वाले तो obviously चोटा होगा ला, अगर थीट थेटादस है, थेटादस is always smaller than theta थेटादस is always smaller than theta तो वही बोला गया, if observer moves towards the perpendicular line, अगर इस point से लेका, इस point के उपड है तो क्या होता है, angle of elevation increase होता है, मंतब थेटा को जो value है, क्या होगा increase होगा, and the observer move away from the perpendicular, अगर यह बाहर के दरब जाता है तो क्या होगा यह दूर जा रहा है तो क्या होगा आपका जो एंगल of elevation है वो decrease करेगा घटेगा ठीक है this will decrease the angle of elevation will increase and decrease depending upon the position of the observer if it is going towards the tower or perpendicular line angle of elevation will increase and if it will go outwards that is from away from the horizontal line or perpendicular line then it is called as then it will be decreasing right तो यह था second point third point क्या है if the height of tower is doubled distance between the observer and foot of the tower is also doubled angle of elevation you mean the same सीधी सी बात है ना क्या है मान लेते हैं एक tower है और यहां पर कोई बंदा देख रहा है यह दोनों का height मान लेते हैं P और P है ठीक है इस को और डबल करेंगे तो यहां पर tan theta क्या हो जाएगा एक मिनिट में let me just rub this so that I can tell you everything clearly let me just rub this so let us take a tower and a person is standing over here looking here this height and this height let me this is P this is X and this is X now if we take a theta what will be tan theta perpendicular by base perpendicular क्या है x है base भी क्या है x है cut जाएगा so it will be 1 so theta will be 45 degree now इसको अगर मैं और एक उपर बढ़ा बढ़ा के x ले रहा हूं और इसको भी मैं एक बढ़ा बढ़ा दे रहा हूं इसको ले रहा हूं तो यहां पर क्या हो जाएगा यहां फाल्वी थीटा क्या हो जाएगा रहा जाएगा 10 थटा गैर फिछ् people every 45 degree हो यह बढ़िए kita आपर अरा मतलब 45 degree है यह वाम यहत दौइइ distance between the observer and foot ये observer है और ये foot of the tower है ठीक है? अगर ये भी आपका double हो रहा है तो angle of elevation will be even same theta change हो रहा है 45 था, 45 भी है, 45 भी रहेगा अगर ये से condition है tower और आपका ground same है तो है की नहीं? तो this is how we can tell this that if height and the tower and the distance between the observer and the foot of the tower is doubled वो क्या होगा? theta भी आपका same रहेगा double नहीं होगा, same रहेगा ठीक है? next point पे आजाते है if the angle of elevation of sun above the tower decreases the length of shadow of the tower increase and vice versa तो क्या होगा? यहाँ पर मालने तो एक सूरज है, उसका रोशनी ऐसा गिर रहा है यहाँ पर tower है, तो उसका elevation है, अगर ये ऐसा रहेगा, तो इसका क्या होगा? इसका क्या होगा? इसका क्या होगा? ये थीटा जाता होगा अगर ये ऐसा रहेगा, ये ऐसा आएगा तो इसका क्या होगा? ये बड़ेगा shadow का है, shadow will increase उपर में रहता है जितना शाम होता है जाएगा आपका इंप्रीज होता यहांटा है क्लियर यहां पर इसका रॉष्णी आएगा, इसका रॉष्णी आएगा, तो सब्सक्राइब यहां थाजाएगा इसका shadow यहाँ पर हो रहा है, तो यह जो angle है, यह बड़ा हो रहा है, जितना आपका angle of elevation of sun above the tower decrease होगा, यह decrease हो रहा है, यह decrease होगा, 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 यह decrease पर था तो shadow यहां पर आ रहा था इतना ही ठीक है अब यहां पर आ गया तो shadow इतना हो गया इतना लंबा ठीक है तो this is what is the concept it is given over here if angle of elevation of sun above the tower decreases length of shadow of the tower increases and vice versa तो यह सर पॉइंट आपको important है examination point of view यह आपको याद रखना है ताकि आपका कोई BTS type का application आप आप easily यह कर पाई कोई rocket science नहीं है देखिए यह जो है height and distance just application and बहुत interesting है जब हम लोग solve करेंगे ना सब मत देख पाएंगे बहुत interesting ठीक है चलिए next सवाल पर आते next अपका concept पर आते angle of depression क्या है अब elevation तो पता लग गया तो angle of depression क्या है यहां पर मालीजे कोई बंदा खड़ा हुआ है यहां पर एक बोर्ट जा रहा है मालीजे यह light house है तो यह भी बंदा कहीं ऐसे दिखेगा यहां पर भी मैं horizontal कर सकता हुआ कि यह आर्थ है आर्थ के सर्च यह जो एंगल थीटा बनेगा नीचे के तराफ इसे कहा जाएगा क्या angle of depression depression हो जाएगा the angle of depression of an object viewed is the angle found by the line of side with the horizontal when it is below the horizontal level अब नीचे आ रहा है ना horizontal level से नीचे है वह elevation क्या था horizontal level के उपर था यह क्या है नीचे है तो नीचे आएगा in case we lower our head to look at the object नीचे ऐसे करके हम लोग देख रहे हैं तो line of side जो हो रहा है horizontal इधर है यह वाला angle जो हो रहा है अभी तो इसे कहा जाता है angle of depression understood very easy concept कुछ नहीं है depression मतलब क्या है नीचे elevation मतलब क्या है उपर elevate हो रहे है उपर डिप्रेशन मतलब depression में चलागिया बहुत है कोई depression नीचे हो रहे है ठीक है और मतलब उपर है ठीक है यह एक्चुली हम लोग हील से लेते हैं इसा देखना पड़ रहा है किसी उपर का को इलिवेट जगा से मैं देख रहा हूं नीचे ऐसे तो यह जो एंगेल होरीजनल के साथ एंगेल फार्म हो रहा है इसे कहा जा रहा है क्या अब यहां पर कुछ important point है देख लेते क्या है if angle of elevation of a point P is seen from O is equal to the angle of depression of O seen from P मतलब क्या बोला गया यह तो एक अपका straight line है यह horizontal भी straight line है तो यह क्या है यह मान लीचे line of side है अब line of side क्या काम कर रहे है तो यह जो बंदा है जाब यहां देखेगा जो angle of elevation होगा यह थीटा होगा और angle of depression होगा यह दोनों तो थीटा होगा यह दोनों तो थीटा होगा ना तो यहां से हम लोग क्या प्रूव कर सकते कि angle of elevation at point P यहां पर होगा यह पर लेता है point P है scene from point O angle of elevation at point P from scene from point O is always equal to angle of depression O scene from P तो यह वालो जो angle हो रहा है यह वाला angle equal to यह वाला angle तो angle of elevation equal to angle of depression ऐसे लिख सकते हैं क्योंकि यह दोनो horizontal line है यहाँ पर कोई बंदा खड़ा है इधर नीचे देख रहा है यहाँ से कोई बंदा खड़ा है तो यह theta elevation है यह theta क्या है depression है तो यह दोनों equal रहा है क्योंकि दोनों आपका horizontal है यह पहलाल है और यह transversal इसको काट रहा है तो alternate linear angles are always equal हम लोगों पता है तो ऐसे हम लोग equal इसको कह सकते हैं तो यह वाला point आपको समझ में आ गया next angle of elevation and depression are always acute angle 90 degree में नहीं होता है ऐसे नहीं देखेंगे हम लोग side में देखेंगे ना तो acute होता है हमेशा क्या होता है acute angles होता है यह हमेशा acute angles होता है in solving problems observer is represented by a point of the object is represented by a line segment or a point तो क्या होता है observer का क्या होता है हम लोग height generally हम लोग ignore करते हैं यह था आपका angle of depression और angle of elevation का full story ठीक है angle of elevation क्या है अम लोग देखे angle of depression क्या है वो भी देखे हम लोग चलिए आगे बढ़ते हैं we'll see some questions now के applications क्या क्या है it is given a bridge on a river makes an angle 45 degree with the edge अब क्या है मानले थे एक river flow हो रहा है ऐसे ठीक है अब bridge is there ऐसे एक अब का bridge है ठीक है let me just clear this this is the river this is the river and this is the bridge right so here we have a camera I say a form or a bridge of a river makes an angle of 45 degree with the age age अब का यह है यह of the river ठीक है यह river है यह bridge है ठीक है river के साथ यह 45 degree angle बना रही है if the length along the bridge of one's age of the river is and the other is 150 mm 150 meter then find the width of the river आप क्या दिया हुआ है यहाँ पर एक triangle form हो रहा है इसको माल लेते a इसको माल लेते b इसको माल लेते c मैं triangle को बहार लेके आ रहा हूं और यहाँ पर triangle को मैं अच्छी से दिखाऊंगा a b and c यह तो 90 degree हो गया ठीक है यह 45 दिया हुआ है इसका जो AC है यह 150 दिया हुआ है 150 meter find the width of the river आपको width क्या है यह width a b तो आपको a b निकालना है तो यहाँ पर given है आपको लिखना है given length of river length of bridge क्या है आपको दिया हुआ है 150 meter angle with h क्या दिया हुआ है equal to 45 degree है ठीक है 45 degree आपको दिया हुआ है आपके क्या पूछा गया है length आपको पूछा किए a b so by sin 45 is equal to क्या है आपका a b by a c अगर यह है यह आपका perpendicular है यह आपका base है यह hypotenuse है है कि नहीं इस triangle में triangle a b c में right angle है right triangle है right angle at b है तो hypotenuse आपको sin ना कर लेंगे sin theta लेंगे और opposite उसका theta का क्या होता है opposite perpendicular होता है hypotenuse तो sin 45 equal to a b by a c अब sin 45 का value क्या होता है 1 by root 2 equal to a b क्या है हम लोगो निकालना है a c क्या है 150 है तो क्या आ रहा है a b equal to 150 by root 2 अब इसको sso छोड़ सकते है नहीं छोड़ सकते है अब इसको हम लोग equalize करेंगे तो a b क्या होगा 150 by root 2 into root 2 by root 2 अगर उपर रीच में root 2 root 2 से multiply करूंगा इस कट के तो फिर 150 by root 2 आ जाएगा ना तो ऐसा हम लोग लिख सकते हैं अब इसको क्या करेंगे ऐसे लिख सकते है उपर क्या करेंगे यहां पर आम लोग क्या कर रहे है multiplying both numerator and denominator by root 2 इसको आम लोग ऐसे कर रहे है ठीक है multiply कर रहे है इसको मैं जाएगा यहां से लिख सकते है 150 root 2 by 2 मतलब 75 इकट जाएगा 75 into root 2 अब root 2 का value क्या होता है 75 root 2 यहां पर लिख देता हूँ 75 into root 2 का 1.414 यह हो जाएगा root over of 1.414 तो इसका अगर value करेंगे तो यह आ जाएगा आपका almost 106.06 meter 106.06 meter यह आपका हो जाएगा approximately approximately इतना आपका हाँ जाए क्योंकि रूट 2 का value 1.414 अगर देंगे तो यह बला आपका हाँ जाएगा 106.6 meter तो इस इस दा width of the river तो a b का value क्या निकला है a b तो यहां पर लास्ट में लिखेंगे hence width of the river equal to a b equal to 106.06 meter 106.06 meter यह आपका हो गया last में final answer तो step by step आपको हर एक step दिखाना है यहां पर theta क्या है दिया हुआ है 45 तो sign ले रहा है q ले रहा है आपको यह भी निकालना है यह भी क्या है perpendicular है थीटा का opposite perpendicular तो sign ले रहा है तो sign का क्या होता है perpendicular भाई hypotenuse perpendicular क्या है a b है hypotenuse क्या है a c a c का दिया हुआ है 150 meter तो यहां से हम लोग swap कर लिए with the river understood इस type का question आपको देखने को मिलागा year on year basis every year right next next question पर आ जाते है a man in a boat rowing away from a lighthouse एक मान लेते है lighthouse है ठीक है ठीक है a man rowing away from light house इस तरफ जा रहा है दूर जा रहा है तो 100 meter high इसका है 100 meter lighthouse का जो height दिया हुआ है यह आपका है 100 meter and takes two minutes to change the angle of elevation from top of the lighthouse from 60 to 30 पहले मान लेते हैं यहां पे था यह बंदा आप क्या हो रहा है यह यहां से इतना दूर चला गया दो minute में और इसका जो angle था पहले 60 था यह दूर जा रहा है तो घट रहा है यह 30 हो जा रहा है ठीक है आप पूछा गया है find the speed of the boat in meter per meter per minute using root 3 is equal to 1.732 यह करेंगे तो आपको यह वाला सवाल में आपको निकालना है क्या आपको speed निकालना है बोट का यह 2 minutes में इतना दूर गया तो यहां पे नामान क्रीत कर लेते हैं इसको अगर मैं देखता हूं इसको माल लेते a इसको माल लेते b इसको माल लेते c इस point को माल लेते d ठीक है अब क्या होगा अब हम लोग को दिया है यह 100 meter तो इसी triangle in triangle a b c में क्या हो रहा है in triangle a b c क्यले लिखना है given given the height of lighthouse ऐसे लिखना है क्या lighthouse का height कितना दिया है 100 meter and int triangle आप लिखना int triangle a b c tan sorry यहां पे sign यह tan ही माल लेते हैं कोड नीचे वालो नहीं हाला है tan 60 degree equal to क्या है आपका perpendicular by base tan मतलब यह यह बेस हो गया theta का opposite perpendicular नीचे बेस यह वाला base हो गया तो यह हो जाएगा a b by b c मतलब यहां समलग b c निकाल सकते है b c क्या है a b by tan 60 अब tan 60 का value क्या होता है a b का है 100 tan 60 क्या केतना है tan 60 का है root 3 100 by root 3 यतना आपका हो गया b c का value आप आपको निकालना है आप लेते हैं इन triangle a b d tan 30 equal to a b by b d same है यह perpendicular है total वाला आपका base हो गया बड़ा वाला triangle में यह 2 minute है meter हो गया 2 यह पर यह cover करने में 2 minute लगता है ठीक है 2 minute है meter में confuse मत कीजिए ठीक है आप क्या होगा यहां से आपको a b दिया हो है तो b d क्या हो जाएगा आपका a b by tan 30 मतलब क्या है a b क्या है 100 by tan 30 क्या है 1 by root 3 तो क्या हो जाएगा 100 by root 3 ठीक है तो 100 by root 3 यहां से 100 by root 3 नहीं यह आपका जाएगा 100 root 3 तो इसका value जो value होगा यह total का हो जाएगा 100 root 3 आपको निकालना क्या है c d का value निकालना c d मतलब क्या है b d minus b c c d का value निकालना है न इतना सा distance जाने में 2 minute लगता है इसको तो यह वाला distance जाए बी D कितना है? 100 root 3, B C कितना है? 100 by root 3, अब इसको नीचे करेंगे तो root 3 आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा? 100 into root 3 into root 3 minus 100, क्या होगा? यह हो जाएगा, 100 3 into 100 minus 100 by root 3, तो क्या होगा? यहाँ पर साइड में लिख देता हूँ, 300 minus 100 by root 3 equal to, यह हो जाएगा, 200 by root 3, 200 by root 3, क्या हो गया? इतना मीटर आपका हो गया, distance, इतना मीटर क्या हो गया? डिस्टेंस हो गया, यहाँ पर मैं साइड में लिख देता हूँ, 200 by root 3 क्या है? यह CD का, equal to CD का distance है, इतना distance इसको जाने में कितना लगता है? दो मिनिट लगता है, तो speed क्या है? speed क्या होगा? speed equal to distance by time, distance क्या है? 200 by root 3, time क्या है? 2, 2 मिनिट लगता है आपको मीटर पर मिनिट में पूछा है, तो आप कनवट नहीं करोगे, तो क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा, 200 by 2 into root 3, यह किसको कट देगा? 100 by, तो क्या हो जाएगा? 100 by root 3, meter per minute, यह हो जाएगा, 100 by root 3, meter per minute, इतना आपका हो गया answer, आप root 3 का जो फेलू है, 1.732, 1.732 नीचे बैठा के आप divide कर दोगे, तो आपको approximately answer आपको मिल जाए, this is how we will solve this kind of question in examination, क्या कि आपको समझ में आगे, आपको मैं CD, मेरा motive था CD निकालना, यह वाला पार्ट निकालना, मैं थोड़ा color change कर देता हूँ, मुझे यह वाला पार्ट चाहिए था, तो मैं क्य system निकाल के time से divide कर दिया, तो इसका answer हो गया, 100 by root 3 meter per minute, यह हो गया आपका answer for this question, अब root 3 का value है 1.732 यह बैठा के divide कर सकता, right, so this is how we will solve this kind of questions, let us move at, next है, there is a flag staff on a tower of height 20 meter, एक आपका tower है, ठीक है, वाला लेते है, यह वाला आपका tower है, यह tower है, ठीक है, उसके उपर एक flag staff है, तो इसका दिया हुआ है, height क्या है, 20 meter, 20 meter, at a point on ground, the angle of elevation from 2 foot and top of the flag are 45 and 60, तो यहां से एक point ले लेते हैं, यहां, यहां से एक point ले लेते हैं, यहां, इसका दिया हुआ है 45, और इसका दिया हुआ है 60, ठीक है, नीचे वाले का है आपका 45, उपर वाले का है आपका 60 degree, find the height of the flag staff, तो यहां से height लिकालना है, आप यहां पे नामनक्रित कर लेते हैं, यह B, इसका C, इसको D मन लेते हैं, so now, यहां पे मैं color change कर लेता हूँ, paint का, in triangle, अब मैं नहीं लिखूंगा कि given क्या क्या ही हो, आपको लिखना है, given इतना है, height इतना दिया, बार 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 नहीं लिखूंगा, आपको exam में लिखना है, हर एक step आपको follow करना है, तो आपको marks cut C, क्या लिख सकते है, 10, 45, degree equal to BC, by CD लिख सकते है, यह perpendicular है, यह base है, तो क्या हो गया, 10, 45 मतलब 1 है, equal to BC कितना दिया हूँ है, 20, by CD, तो यहां से CD का value कितना आ गया, 20 meter, CD क्या हो गया, यहां पे 20 meter, ठीक है, CD का value आ गया, अब क्या पूछा है, find the height of the flag stop, अब, in triangle, ACD, यहां पे क्या है, हम लोग लिख सकते है, 10, 60, degree equal to AC by CD, लिख सकते है, तो AC by CD क्या है, यहां से, हम लोग AC का value क्या आ गया, CD into 10, 60, 10, 60 का value क्या है, root 3 है, तो CD क्या हो गया, CD क्या value क्या हो गया, CD आपका आ गया, CD का दिया हुआ है, पहले 20, तो 20 root 3 आपका यहां से answer आ गया, तो इसका total का कितना आ गया, 20 root 3, आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है, AB का, तो AB क्या हो जाएगा, AB equal to AC minus BC, AC का क्या है, 20 root 3 है, BC का कितना दिया हुआ है, 20 दिया हुआ है, तो यहां से 20 कमन लेंगे, root 3 minus 1, root 3 का value कितना है, 1.732 minus 1, क्या आ जाएगा, 20 into 0.732, यह आप calculate करेंगे, तो कितना आएगा, 14.64 meter, 14.64 meter आपको यहां से answer आ जाएगा, right, तो this is how we will solve this kind of questions in examination, तो यह वाला हो गया, flag staff, flag staff मतलब AB, तो यहां पर आपको लास्ट में लिखना है, hence, so लिखना है, hence, flag staff मेजर 14, मेजर 14.64 meter, 14.64 meter, this is how we will solve this kind of question in examination, समझ माया, कैसे flag staff निकाले, पहले हम लोग नीचे वाला पार्ट निकाले, CD का गया, यह आप बड़ा वाला triangle ले रहे, उसको में भी अब लोग 10 लिये, तो पर्पे बड़ा वाला AC का गया, BC का गया दिया हुआ है, तो AC से BC minus करेंगे, तो AB का value आ जाएगा, तो वही किये, तो answer यहां से आ गया, 14.64 meter, understood, तो this is how we will do this kind of question in examination, कोई भी doubt है, तो आप पूछ सकते हैं, चलिए, यह आखरी question है, आज का class का, इसमें आ जाते हैं, इसमें देख लेते हैं क्या है, बहुत ही अच्छा question है, इस टाइब का question आपको examination में देखने को मिलता है, two poles are of equal height, standing opposite to each other on either side of a road, यह मान लेते हैं, यहां पर एक अपका tower है, और यहां पर एक अपका tower है, दोनों का जो height है, बड़ाबर है, दोनों का जो height है, यह बड़ाबर यह, आप दिया हुआ है, एक point यहां पर मान लेते हैं, तो यहां पर एक इसका angle of elevation यह बन रहा है, और इस points angle of elevation यह बन रहा है, आप क्या दिया है, which is 80 meter wide, यह total load का यह है, total इसका दिया हुआ है 80 meter, अब इसको हम लोग x मान लेंगे, तो यह क्या हो जाएगा, 80 minus x हो जाएगा, इतना साग अगर x है, तो इतना क्या हो जाएगा, 80 minus x हो जाएगा, total से x मान लेंगे, तो यह बाला पाट आजाएगा, इसको नमान क्रिक कर लेते हैं, A, B, C, D, E, ठीक है, इसको नमान क्रिक कर लेते हैं, एंगल of elevation of top of the poles are 60 and 30, तो यह बाला थोड़ा दूर में है, इसको मान लेते 30 है, और इसको मान लेते 60 है, ठीक है, इसको मान लेते 30 है, इसको मान लेते 60 है, अब क्या बोल रहा है, यहाँ पर, यहाँ पर आपको दिया हुआ है, हाइट आपको है, इसका भी h है आप h equal to h आपको दिया हुआ है है कि नहीं दोनों का height आपका बढ़ावर है तो यहाँ पे ab equal to d यह आपको given data है आपको लिखना है given data is this road का है major 80 meter if we take c is equal to x तो bc will be 80 minus x यह आपको लिखना है आपको everything आपको लिखना है तो मैं यहाँ पर थोड़ा बता देता हूँ क्या इसे क्या करना है so in triangle abc क्या हो रहा है 10 30 degree equal to क्या आगया perpendicular मतलब ab ab by bc यह आपका हो गया ab by bc आपका 10 30 का value तो ab क्या है ab आपका tower है tower मतलब h तो बैठा देते है 10 30 मतलब 1 by root 3 ab क्या है h bc क्या है 80 minus x डारेकली मैं value लिख रहा हूँ आपको लिखना examination में examination point of view आपको लिखना क्या है आपको लिखना है कि 80 minus x इसको अगर x पकड़ते हैं तो यह 80 minus x है यह आपको लिखना है और इसको x माल लेते है यह 80 minus x माल लेते है तो लिखना है आपको every point should be there on your copy अगर एक भी point आप जंप करते हो step जंप करते हो आपका marks आपको यहाँ पर क्या हो गया यह 1 by root 3 equal to h by 80 minus x आपको हर x step जो है लिखना है ठीक है तो यहाँ पर directly मैं ऐसे लिख सकता हूँ 80 minus x equal to root 3h directly ऐसे लिख सकता हूँ equal to root 3h तो ऐसे क्या हो गया यहाँ से आम लोग लिख सकते है क्या कि root 3h plus x equal to 80 इसको मान लेते equation 1 अब second triangle पर आजाते हैं second triangle क्या है triangle d e c में आजाते है triangle d e c में क्या है यहाँ पर tan 60 equal to d e by c e इसे लिख सकते हैं तो tan 60 क्या होता है tan 60 होगी आपका root 3 root 3 होता है ना tan 60 tan 60 आपका root 3 equal to d e कितना है d e आपका h है c e आपका x है तो यहाँ पर आ गया h equal to root 3x यह equation 2 है तो आप क्या करेंगे आप यहाँ पर लिख देता हूँ putting 2 in 1 अब 2 के ही है हिसाब से h का value है यहाँ पर मैं put कर दोंगा क्या आ जाएगा root 3 into h क्या है root 3x plus x equal to 80 यहाँ से क्या आ जाएगा root 3 into root 3 मतलब 3x plus x equal to 80 आ गया अब क्या होगा 3x plus x 4x equal to 80 हो गया x क्या हो गया यहाँ से 80 by 4 मतलब 4208 20 हो गया x का value कितना आ गया 20 आ गया तो आपको क्या पूछा गया find the height of the pole and distance from the point of the pole height of the pole और distance from the point of the pole पूछा गया height of the pole आपको h निकालना है x का value यहाँ पर 20 आ गया तो h क्या हो जाएगा h अगर कर पाइड equation 2 यहाँ पर मैं line लिख देता हूँ h equal to root 3 x x का value हम लोगो क्या मिला हम लोगो 20 मिला 20 root 3 हो गया आपका height height आपका आगया 20 root 3 और distance क्या है x का 20 meter है तो answer क्या हो जाएगा मैं blue में लिख देता हूँ मैं अगर blue में लिख देता हूँ तो what will be answer height of tower equal to 20 root 3 meter and distance क्या होगा distance will be equal to 20 from 20 from left 20 from right and 60 from 60 meter मैं अगरी इहां पर थूड़ा रप करके मैं लिख देता हूँ ता कि ऐगदम clearly आपको देख पाए यह वाला am iis clearly आपको लिख्ते रहा हूँ समझ में आगया होगा मैं क्या answer लिखना चाहया हूँ आपको यह समझमें आगया होगा तब भी मैं एक बार clearly यहां पे लिखना चाहता हूँ ताकि अग्दम clear हो जाए ठीक है तो यहां पे डिरेक्टली लिखता हूँ height of क्या होगा height of tower क्या हो जाएगा 20 root 3 meter और distance क्या होगा distance will be 20 meter from right and 80 minus 20 equal to 60 meter from left लब AB से 60 meter हो गया यहां से 20 हो गया ठीक है examination point of view I hope कि आपको आज का class में कोई भी दिक्कत नहीं हुआ होगा आपको आज का class अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा होगा तो make sure you like, share and subscribe हम लोग फिर प्यूलाखात होगा हम लोग आप लोग के साथ next class में more concept of height and distance till there take care and good bye